Nimrit Ke Saath Rohit Shetty और शालीन ने किया बड़ा PRANK, Nimrit Hui Emotional. Colors TV के शो khatron ke khiladi season 14 में हमें ये देखने मिल रहा है जैसा कि निमृत की कैप्टनसी का मजाक बनाते हुए नजर आ रहे हैं शालीन। और यहाँ पर जैसा कि रोहित शेट्टी सभी खिलाड़ियों को ये बताते हैं कि शालीन बाहर निकलने के बाद ये भूल जाते हैं कि उनका माइक ऑन रहता है और ऐसे में शालीन की एक रिकॉर्डिंग प्ले की जाती है जहां पर निमृत की कैप्टनसी को बुरा भला कहते हुए शालीन नजर आ रहे हैं। और ये सब कुछ सुनकर निमृत काफ़ी ज़्यादा बुरा मान जाती है, जहां पर निमृत अपनी सफाई देती है, लेकिन यहाँ पर शालीन निमृत से लड़ बैठते हैं, जहाँ पर शालीन ये फैसला तक सुना देते हैं कि अब उन्हें शो से बाहर जाना है क्योंकि उन्हें निमृत का बर्ताव बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। साथ ही साथ रोहित शेट्टी निमृत को कैप्टन होने के वजह से ये फैसला लेने के लिए कहते हैं कि शालीन शो छोड़कर जाना चाहता है तो क्या उसे ये करना चाहिए या नहीं, ये फैसला भी निमृत पर है। लेकिन यहाँ पर निमृत शालीन को ना जाने के लिए कहती हुई नजर आ रही है, जिसके बाद रोहित शेट्टी और शालीन इस बात का खुलासा करते हैं कि ये सब कुछ महज एक मजाक था, यानी कि निमृत के साथ कर रहे थे रोहित और शालीन PRANK और ये मजाक इतना भारी पड़ गया कि निमृत के आंसू तक निकल आए। वेल, ऐसे में क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।